दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं axis small cap fund के बारे में। तो आज से छह महीने पहले जब मैंने इस फंड का रिव्यू किया था तो ये फंड काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा था, अपने जो बेंचमार्क इंडेक्सेस थे उन सब इंडेक्सेस को ये बीट करते हुए आ रहा था। लेकिन पिछले छह महीने में जब से मार्केट ने करेक्शन दिखाई है, इस फंड की जो रिटर्न्स थी उसमें भी काफी गिरावट आनी है। तो काफी सारे इन्वेस्टर्स का सवाल ये मेरे पास आ रहा था कि कैसी रिटर्न्स अब इसकी दिख रही हैं, आने वाले टाइम में कैसे इन्वेस्टर्स को इसमें इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना चाहिए। तो इस वीडियो में हम डिटेल में इस फंड के बारे में बात करेंगे। पहले इस फंड की कुछ बेसिक इन्फो देखेंगे, देन हम इस फंड की रिटर्न्स के बारे में देखेंगे, देखेंगे ये कहाँ इन्वेस्ट कर रहा है, किन सेक्टर्स में और कंपनीज में, और फिर हम बात करेंगे कि किस टाइप के इन्वेस्टर्स को इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं ये वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों हम सबसे पहले इस फंड की कुछ बेसिक डिटेल्स पे बात कर लेते हैं। तो जैसे कि हमने पहले ही डिस्कस किया, ये एक स्मॉल कैप फंड है, यानी कि ये टॉप 250 कंपनीज के अलावा जितनी भी कंपनीज हैं उसमें अपना मेजर पैसा लगाता है। अगर इसके बेंचमार्क इंडेक्स की बात करते हैं तो Nifty free float small cap 100 इसका बेंचमार्क इंडेक्स है और इसके पोर्टफोलियो में अभी टोटल 63 कंपनीज मौजूद हैं। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी लॉन्च डेट की बात करें तो नवंबर 2013 में ये फंड लॉन्च हुआ है। वहीं फंड मैनेजर की बात करते हैं तो मिस्टर अनुपम तिवारी इसको हैंडल कर रहे हैं सिंस 2016। तो काफी लंबे टाइम से सेम फंड मैनेजर यहाँ पर जुड़े हुए हैं इस फंड के साथ। तो एक पॉजिटिव चीज है ये कि एक फंड की जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी है वो सेम रहती है अगर एक ही फंड मैनेजर उस फंड को हैंडल करे। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसके फंड साइज की तो 8000 करोड़ के आसपास इसका फंड साइज इस वक्त हो चुका है। तो फंड साइज के एंगल से स्मॉल कैप फंड के हिसाब से थोड़ा स्लाइटली हायर साइड पे यहाँ पर ये दिख रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसकी मार्केट कैप वाइज एलोकेशन में तो लार्ज कैप कंपनीज में लगभग एक परसेंट के आसपास ही पैसा लगा रहा है ये, मिड कैप में 42% और स्मॉल कैप कंपनीज में 40% के आसपास इस वक्त ये पैसा लगा रहा है। तो स्लाइटली कम रिस्क लेकर ये चल रहा है क्योंकि मिड कैप कंपनीज में काफी ज्यादा एलोकेशन ये कर रहा है ताकि जो मार्केट की वॉलेटिलिटी है उससे इस वक्त ये फंड बच सके। तो इसने स्लाइटली अपनी जो एलोकेशन है वो मिड कैप कंपनीज में यहाँ पर बढ़ा दी है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर इसकी एक्सपेंस रेशो पे तो एक्सपेंस रेशो इसकी काफ़ी कम है, सिर्फ 0.37% की इसकी एक्सपेंस रेशो चल रही है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। एक्सपेंस रेशो अगर आप कैटेगरी में देखेंगे तो लगभग 0.83% के आसपास की है, तो काफ़ी कम पैसा ये चार्ज कर रहा है अपने इन्वेस्टर से। वहीं दोस्तों अगर हम इसके एग्जिट लोड पे यहाँ पर बात कर लें तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाला तो 10% तक के पैसे पे आपको कोई एग्जिट लोड नहीं देना होगा। 10% से ज्यादा पैसा अगर आपने एक साल के अंदर निकाला तो आपको 1% का एग्जिट लोड देना होगा।
वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पर इसकी रिस्क रेशियोज पे बात कर लें तो स्टैंडर्ड डेविएशन 18.27, शार्प रेशियो 1.37 और टर्नओवर रेशियो इसकी 18% के आसपास है। कैटेगरी एवरेज से कंपेयर किया जाए तो स्टैंडर्ड डेविएशन दोस्तों किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज्यादा वॉलेटाइल है रिटर्न देने के मामले में, यानी कि ये जितना कम होता है उतनी स्टेबल रिटर्न्स किसी भी फंड की दिखती है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन के हिसाब से थोड़ा सा ज्यादा वॉलेटाइल ये फंड है। वहीं शार्प रेशियो किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज्यादा रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दे पा रहा है, यानी कि कम रिस्क लेकर ज्यादा रिटर्न्स, वो करने में ये फंड काफी सक्सेसफुल यहाँ पर होता हुआ दिख रहा है। काफी अच्छी शार्प रेशो यहाँ पर दिख रही है। टर्नओवर रेशो दोस्तों किसी भी फंड की ये बताती है कि एक फंड कितना ज्यादा बाय और सेल कर रहा है अपने पोर्टफोलियो में सिक्योरिटीज को, और ये जितनी कम होती है उतनी एक फंड की लॉन्ग टर्म कन्विक्शन दिखाता है, यानी कि वो फंड अपने पोर्टफोलियो में सिक्योरिटीज को ऐड करके भूल सा जाता है, लॉन्ग टर्म के लिए रखता है, बहुत ही कम यहाँ पर बाय और सेल करता है सिक्योरिटीज को। तो यहाँ पर टर्नओवर रेशो, शार्प रेशो काफी अच्छा इस फंड का दिख रहा है। स्टैंडर्ड डेविएशन भी अगर आप देखते हैं तो लगभग कैटेगरी एवरेज जैसा ही है। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी सेक्टर वाइज एलोकेशन यहाँ पर देख लें क्विकली, तो सेक्टर वाइज एलोकेशन में बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है। जब हमने छह महीने पहले इस फंड को रिव्यू किया था तब भी लगभग यही सेक्टर्स दिखते थे, क्योंकि आपने देखा है कि पोर्टफोलियो में बहुत ज्यादा चेंजेस ये फंड नहीं करता है। पॉजिटिव बात जो होती है हमेशा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से, केमिकल सेक्टर में 16%, टेक्नोलॉजी में 13%, construction, health care, capital goods type के सेक्टर यहाँ पर है। किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में बहुत ज्यादा एलोकेशन नहीं है, वो इसकी पॉलिसी ये अभी भी मेंटेन करके चल रहा है, जो कि एक स्मॉल कैप फंड के लिए काफी अच्छी बात होती है कि किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर पे बहुत ज्यादा रिलाई करके ये फंड नहीं चल रहा है। वहीं दोस्तों कंपनीज पे अगर इसकी हम बात कर लें तो कंपनीज में भी आपको ये चीज देखने को मिल रही है कि किसी एक कंपनी पे बहुत ज्यादा एलोकेशन नहीं है। मैक्सिमम किसी एक कंपनी में 4.61% के आसपास एलोकेशन है गैलेक्सी सर्फेक्टेंट में, ब्रिगेड एंटरप्राइजेस में 4.38%, नारायणा हृदयालय, फाइन ऑर्गेनिक जैसी कंपनीज देखने को मिल रही है। उसके अलावा बिरला सॉफ्ट, सीसीएल प्रोडक्ट्स जैसी कंपनी भी इसके पोर्टफोलियो में यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। तो कंपनीज भी लगभग एक जैसी ये मेंटेन करके चल रहा है, लेकिन रिसेंट में जो इसके पोर्टफोलियो में कंपनी थी जैसे कि गैलेक्सी सर्फेक्टेंट की अगर हम बात करेंगे, रिसेंट में बहुत ज्यादा गिरावट इस कंपनी के शेयर में देखने को मिली, जिसका इंपैक्ट इसके पोर्टफोलियो पे भी आया है। तो रिसेंट में जो उसकी खराब रिटर्न्स हैं उसका एक रीजन ये भी है कि जो फंड, जो कंपनी इसके पोर्टफोलियो में सबसे ज्यादा है उसमें एक अच्छी खासी करेक्शन आ चुकी है। तो उसके अलावा भी काफी कंपनीज हैं जिसमें करेक्शन देखने को मिली है, तो शॉर्ट टर्म में इसलिए ये फंड अभी परफॉर्म नहीं कर पाया है। वहीं दोस्तों अगर हम रिटर्न्स पे इसकी बात कर लें तो अगर आपने अपना पैसा इस फंड में इंसेप्शन के टाइम पे लगाया होता दस हजार रुपए, तो वो पैसे इस फंड ने आपके 66,000 के आसपास बना दिए। 26% की रिटर्न पर एनम इसने जनरेट की है।
बहुत ही अच्छी रिटर्न्स है। अगर आप देखेंगे तीन सालों में, अगर आप देखेंगे आपके लगाए हुए दस हजार रुपए इस फंड ने ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास बना दिए हैं। इस फंड ने यहां पर भी ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास की रिटर्न दी है। तीन सालों में थर्टी टू परसेंट के आसपास की रिटर्न है और दो सालों में फोर्टी सेवन परसेंट की। तो रिटर्न्स के मामले में अगर आप देखेंगे काफी अच्छी रिटर्न्स ये फंड रेगुलर बेसिस पे जनरेट कर पा रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस फंड की अब एसआईपी इन्वेस्टमेंट पे, तो अगर आपने एसआईपी में इन्वेस्ट किया होता इस फंड में तो आपने पाँच सालों में सिक्सटी थाउजेंड की लागत इस फंड ने लगभग डबल कर दी है, एक लाख बीस हजार के आसपास। ट्वेंटी एट परसेंट की रिटर्न इसने एसआईपी में जनरेट किए। तीन सालों में थर्टी नाइन परसेंट, दो सालों में फोर्टी सेवन परसेंट और एक साल में ट्वेंटी टू परसेंट की। तो रिटर्न्स के मामले में दोस्तों काफी अच्छा यहाँ पर दिख रहा है। रिसेंटली अगर आप देखेंगे थोड़ी सी फंड में थोड़ा कम रिटर्न्स हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के एंगल से अगर आप अभी भी देखते हैं तो बहुत अच्छी रिटर्न्स ये फंड जनरेट कर रहा है। इसके अलावा दोस्तों जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता हुआ आ रहा हूं, किसी भी फंड को अगर आपको जज करना है रियल मायने में कि क्या उसकी जो रिटर्न्स है जो आपको दिख रही हैं अच्छी रिटर्न्स है या नहीं है, तो आपको उसको कंपेयर करना जरूरी है उसके बेंचमार्क इंडेक्स से कि क्या वो अपने बेंचमार्क इंडेक्स को रेगुलर बेसिस पे बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। तो अब अगर हम इस फंड की रिटर्न्स को कंपेयर करते हैं इसके बेंचमार्क इंडेक्स से, तो यहां पर दोस्तों आप देखेंगे कि एक साल में इस फंड ने अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट किया है, इकतालीस परसेंट के आसपास की रिटर्न इसने जनरेट की है। वहीं इसके बेंचमार्क ने तैंतीस परसेंट की। लेकिन दो साल के पीरियड में अगर आप देखते हैं तो ये अपने बेंचमार्क से कम रिटर्न दे रहा है। इसके बेंचमार्क ने अट्ठावन परसेंट की रिटर्न दी है, वहीं इस फंड ने सैंतालीस परसेंट की। वहीं तीन और पांच सालों में ये अभी भी बहुत अच्छी रिटर्न्स जनरेट कर रहा है। आप देखिए पांच सालों में इसने अपने बेंचमार्क से लगभग डबल रिटर्न दी है। इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने बारह परसेंट की रिटर्न दी है, वहीं इस फंड ने तेईस परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए है। तो दोस्तों अभी भी ये फंड लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखते हैं अच्छी रिटर्न्स दे पा रहा है। हालांकि दो साल के पीरियड में यहां पर देखने को मिल रहा है कि ये बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स यहां पर बिल्कुल डरने की बात नहीं है। अब दोस्तों इस फंड को अगर हम एक बार रोलिंग रिटर्न्स भी देख लेते हैं तो आपको एक बेटर आइडिया मिल जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे कि अभी क्या आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। अब दोस्तों अगर हम इस फंड की तीन साल की रोलिंग पीरियड की रिटर्न्स को कंपेयर करते हैं इस फंड की बेंचमार्क इंडेक्स से, तो अब यहां पर आप देखेंगे कि रेगुलरली अगर आप देखते हैं तीन साल के रोलिंग रिटर्न के पीरियड में ये अपने बेंचमार्क से काफी अच्छी रिटर्न्स जनरेट कर रहा है। अगर आप देखेंगे मार्च नाइनटीन से मार्च बाईस तो यहां पर आप देखेंगे लगभग डबल रिटर्न्स ये अपने बेंचमार्क से दे रहा है। थोड़ा पीछे हम चलते हैं तो अगर आप दो हज़ार अठारह से दो हज़ार इक्कीस के पीरियड में देखेंगे तो भी आप देख सकते हैं इसके इंडेक्स ने नेगेटिव रिटर्न दी है उस तीन साल के ब्लॉक में, वहीं इस फंड ने सोलह परसेंट के आसपास की रिटर्न दी है। वहीं अगर आप थोड़ा और पीछे भी चलेंगे तो भी अच्छी रिटर्न है। तो आप अगर किसी भी पीरियड में देखते हैं पिछले तीन साल के रोलिंग रिटर्न में तो ये अच्छी खासी रिटर्न्स जनरेट कर रहा है, अपने बेंचमार्क इंडेक्स को काफी अच्छे तरीके से बीट कर पा रहा है। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और किस टाइप के इन्वेस्टर के लिए ये फंड ज्यादा बेटर है। तो दोस्तों अगर आप within small cap category comparatively कम रिस्क लेना चाहते हैं तो ये फंड यहाँ पर अच्छा फंड दिखता है, क्योंकि इसकी जो रिस्क रेशियोज है वो भी अच्छी है। ये बहुत ज्यादा रिस्क लेकर नहीं चल रहा है, ये बहुत ज्यादा पैसा स्मॉल कैप कंपनीज में नहीं लगा रहा है, ये भी एक अच्छी बात है कम रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स के लिए। और साथ में इसकी जो शार्प रेशो है ये भी काफी अच्छी है, टर्नओवर रेशो भी अच्छी है। तो एक ये स्टेबल फंड है जो बहुत ज्यादा चेंजेस अपने पोर्टफोलियो में नहीं कर रहा है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के हिसाब से जो कम रिस्क लेना चाहते हैं, एक बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न देने वाला ये फंड यहां पर दिखता है। लेकिन अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी में ही और भी ज्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो और भी बहुत सारे फंड्स हैं जिनके बारे में आप देख सकते हैं, जिनमें आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं, किसी भी फंड में इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सजेशन लेकर ही इन्वेस्ट करें। ये वीडियो सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए है। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई होगी। वीडियो से हेल्प हुई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।